नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel electrical Gyan में आप सबका स्वागत है। आज हम डिस्कशन करने जा रहे हैं wheatstone bridge के बारे में कि जैसे इलेक्ट्रिकल नेटवर्क में जैसे सीरीज पैरेलल जो कॉम्बिनेशन होते हैं उसी तरीके से हमारा होता है एक wheatstone bridge. कई बार सीरीज या पैरेलल में सर्किट सॉल्व नहीं होते, वहाँ पे एक कंसेप्ट आता है बच्चे आपका balance और Unbalanced bridge का। अगर balance bridge हुआ तब हम किस तरीके से सॉल्व करेंगे, अगर अनबैलेंस हुआ तब हम किस तरीके से करेंगे। और प्लस अगर Unbalanced bridge हो और Star delta conversion हमें करनी हो तो बिना किसी बुक की हेल्प से हम उसको याद करने की ज़रूरत नहीं है, हम सिर्फ कंसेप्ट को देखेंगे और आपको सदा के लिए वो याद रह जाएगा। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, आपके सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। इस वीडियो के एंड में मैंने एक क्वेश्चन लेके आपको प्रॉपर समझाने की कोशिश भी की है बच्चे, तो आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
आज का जो हमारा टॉपिक है वो है balance और Unbalanced wheatstone bridge. देखिए, अभी तक हमने जो इलेक्ट्रिकल सर्किट्स को सॉल्व करने के लिए जो दो तरीके थे वो थे या तो सीरीज या थे पैरेलल। पर कुछ हमारे सर्किट्स इस तरीके से भी होते हैं कि ना तो वो सीरीज़ में कॉम्बिनेशन दिखता है ना वो पैरेलल में दिखता है। तो वहाँ पे देखिए, जैसे आपके पास ये मैंने एक डायग्राम बनाई है अपनी तरफ से, इस डायग्राम में देखिए अगर आप देखें तो कोई भी यहाँ पे आपको कोई भी दो रेजिस्टेंसेज आपस में ना तो सीरीज़ में दिखेंगे ना ही आपको पैरेलल में दिखेंगे। जैसे मान लीजिए अगर मैं कहूँ कि ये तीन और ये तीन, अगर आपस में ये वाला तीन और ये वाला तीन, अगर कहें कि ये सीरीज़ में है ना ये वाले, तो ये सीरीज़ में क्यों नहीं है? क्योंकि सीरीज़ की जो हमारी निशानी होती है, आपको बताया था कि वो आपके बिना किसी जोड़ के ये वाले जो जंक्शन ये नोड बना है ये नहीं यहाँ पे बनना चाहिए था, यहाँ पे कोई भी जोड़ नहीं होना चाहिए। अगर ये ना होता तब ये दोनों सीरीज़ में होते। अगर आप यहाँ पे इनको कोई और रेजिस्टेंस यहाँ पे आके जुड़ गई है तो इन दोनों को सीरीज़ में से इन्होंने हटा दिया है, तो ये सीरीज़ में नहीं होंगे, ठीक है। तो it means अभी क्या देखना है, और ये वाले अगर हम इन दोनों को सीरीज़ में भी नहीं कह सकते तीन और पाँच को, क्योंकि यहाँ पे एक और रेजिस्टेंस आके इन दोनों के इन बिटवीन पे ज्वाइन हो रही है, तो यहाँ पे आपको कोई भी सीरीज या पैरेलल नहीं दिखेगा। तो बच्चे इस तरीके के जो सर्किट होते हैं उनको हम करते हैं wheatstone bridge से। देखिए इसका क्या मतलब होता है, इसका मतलब होता है कि अगर बाई चांस कोई भी एक ऐसी रेजिस्टेंस जो किसी दो रेजिस्टेंसेस जो कि आपस में सीरीज में हो उनको कट कर रही हो, देखो ये तीन और तीन ये सीरीज में हो जाते हैं अगर ये वाली यहाँ पे जुड़ी नहीं होती, तो ये वाली रेजिस्टेंस क्या कर रही है, इन तीन और तीन इसको कट कर रही है, और दूसरा ये दो और दो ये भी सीरीज में होते अगर हमारे पास ये हमारी पाँच ओम की रेजिस्टेंस ना होती। अगर ये यहाँ पे ना जुड़ा होता तो ये दो ओम और दो ओम हमारा क्या होता, ये हमारा सीरीज में होते ना। तो ये जो पाँच ओम की ये जो हमारी रेजिस्टेंस है ये हमें कट कर रही है, ये दो तीन और तीन को और दो और दो को, इन दोनों को आपस में सीरीज में होने से रोक रही है। तो ऐसे केसेस में हमने क्या देखना होता है, इस तरीके के केसेस में हमने जो पाँच ओम की ये जो रेजिस्टेंस है इसके दोनों तरफ, इसके दोनों तरफ जो हमारी रेजिस्टेंसेज हैं उनको हमें मल्टीप्लाई करना होता है इस, इन दोनों को।
ये इस तरीके हमारे यहाँ से यहाँ पे ये दो और यहाँ पे है हमारे तीन। हमें क्या करना है, तीन को मल्टीप्लाई करना है दो से। हमें देखना है कि तीन को मल्टीप्लाई करके दो से कितना आएगा। अगर तीन को हम दो से मल्टीप्लाई करेंगे बच्चे, वो आ रहा है हमारा थ्री मल्टीप्लाई बाय टू हमारा सिक्स आ रहा है। और इसी तरीके से करना है हमें इन दोनों को क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, ये वाला दो और ये वाला तीन। अगर हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ रहा है हमारा, तब भी हमारा छः ही आ रहा है। इट मीन्स हमारा अगर दोनों तरफ ये मल्टीप्लीकेशन हमारी इक्वल आ जाती है तो इसकी कंडीशंस देखो क्या होती है। सबसे पहले तो कंडीशन होगी बच्चे, ये जो पॉइंट्स है आपके यहाँ पे, यहाँ पे ये जो रेजिस्टेंस जुड़ी हुई है यहाँ पे कोई भी करंट फ्लो नहीं होगा, क्योंकि पॉइंट वी ए अगर इसको मान ले और V B A Wheatstone bridge, balance Wheatstone bridge पे ये कंडीशन होती है, आपको ये याद रखनी है कि यहाँ पे कोई भी वोल्टेज नहीं होगी। V A minus V B, V A minus V B is equal to zero होगी। अगर यहाँ पे कोई वोल्टेज नहीं होगी इट मीन्स क्या होगा, यहाँ पे जो हमारा जो करंट है वो भी नहीं फ्लो होगा। अगर यहाँ पे कोई करंट फ्लो नहीं हो रहा इट मीन्स बच्चे क्या है, ये वाली जो रेजिस्टेंस है अगर इसको माने या ना माने, ये इसको हम छोड़ सकते हैं। तो अब हमारे पास ये जो सर्किट बच गया हम इसको सॉल्व कर लेंगे। देखो किस तरीके से सॉल्व करें। अब हम आराम से देख सकते हैं कि ये वाला तीन ओम और तीन ओम, ये दोनों आपस में क्या है, ये ये हमारे सीरीज में हो गए। तो ये टोटल हमारा यहाँ पे कितना आ गया, हमारा दोनों की जगह पे हम सिर्फ एक ही लिखेंगे, हमारा कितना आ गया छः ओम, ठीक है छः ओम। और नीचे हमारा दो ओम और दो ओम, ये हमारे ये भी सीरीज में आ गए। और सीरीज में अगर हम उनको सॉल्व करें तो सीरीज में सॉल्व करके कितना बनता है हमारा दो और दो चार ओम। तो हमारे यहाँ पे जो टोटल हमारी जो टोटल रेजिस्टेंस आ गई, देखो आप छः ओम और चार ओम देखो आपस में कैसे हैं, ये है हमारे पैरेलल में है। तो पैरेलल में हम कैसे सॉल्व करते हैं, टोटल रेजिस्टेंस जो पैरेलल में होती है वो होती है R one multiply by R two divide by R one plus R two. अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो बच्चे आ जाएगा सिक्स मल्टीप्लाई बाई फोर और डिवाइड बाई सिक्स प्लस फोर, तो ये आगे जाएगा चौबीस बटे दस। तो यहाँ से हमारी जो रेजिस्टेंस निकली वो आ गई हमारी आर टोटल, ये आ गई हमारी टू पॉइंट फोर ओम। यहाँ तक तो क्लियर हो गया। अगर अच्छा इस जो क्वेश्चन है इसमें हमने पूछा था करंट पूछा था कि टोटल करंट क्या होगा। टोटल करंट का फार्मूला बच्चे क्या होता है, I is equal to V upon R. तो वी हमारी हुई कितनी बच्चे, चौबीस वोल्ट, और रेजिस्टेंस हमारी कितनी है टू पॉइंट फोर। तो टू पॉइंट फोर को हम टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा ये आ जाएगा, कितना आ जाएगा, टेन एम्पेयर करंट आ जाएगा हमारा इस सर्किट में। तो ये था अगर हमारा जो क्वेश्चन में अगर जो हमें दिया गया है सर्किट अगर वो बैलेंस्ड wheatstone bridge हो तब तो ये सिंपली हो जाता है बच्चे। अगर मान लीजिए हमारा जो सर्किट है वो बैलेंस ना हो, वो मल्टीप्लाई जब हम करें क्रॉस आर्म्स को जब हम मल्टीप्लाई करें अगर वो इक्वल ना आए तब क्या होगा, तब बच्चे हमें करना पड़ता है Star delta से सॉल्व। तो वो देखिए कैसा होता है, मैं सबसे पहले क्वेश्चन ड्रा कर देता हूँ फिर देखते हैं। अब ये देखिए बच्चे, ये वाला जो हमारे पास क्वेश्चन है देखो इसमें बना तो wheatstone bridge ही है ना। wheatstone bridge कैसे, जैसे देखो ये वाला सिक्स ओम और सिक्स ओम सीरीज में है और ये वाला अठारह और नौ ये सीरीज में होता। अगर इसको ये वाली रेजिस्टेंस कट ना करती तो हमें क्या चेक करना है, इस वाली रेजिस्टेंस के क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करके देखना है कि क्या हमारा ये वाला सिक्स के इस साइड वाली रेजिस्टेंस और इस साइड वाली रेजिस्टेंस, हमने शेप से शेप से हमने क्वेश्चन में कंफ्यूज नहीं होना। पहले ये वाली शेप थी ना हमारी, अब हमने क्या किया, इन दोनों को थोड़ा यहाँ से हटा के थोड़ा सा इस तरीके से बना दिया है ना, तो वो कंफ्यूज नहीं होना। देखो हमने सिर्फ कनेक्शन देखना है कि ये वाला छः और ये वाला छः हमारा सीरीज में होता, अगर ये छः ना होता, ठीक है। तो अभी हमने मल्टीप्लाई करके देखना है इन दोनों को, इसके इस साइड और इस साइड। अगर नौ को हम छः से मल्टीप्लाई करें तो ये दो आर्म की जो मल्टीप्लीकेशन है, क्या वो इन दो आर्म की मल्टीप्लीकेशन के इक्वल आएगी, अठारह मल्टीप्लाई बाई सिक्स के। तो क्या ये इक्वल बन रही है? नहीं बन रही है ना, ये दो गुना ज़्यादा आ रही है, हमारा रेशो टू की रेशो बन रही है। रेशो क्या आनी चाहिए थी, वन रेशो वन। तो इट मीन ये वाला जो हमारा क्वेश्चन है इसमें ये wheatstone bridge है जो वो balance नहीं है। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन के लिए हमें अनबैलेंस, ये Unbalanced wheatstone bridge है। तो Unbalanced wheatstone bridge को सॉल्व करने के लिए हमें आना चाहिए बच्चे Star और delta conversion आनी चाहिए हमें, Star delta conversion. सबसे पहले तो हम देख लेते हैं कि Star delta conversion होती क्या है। चलिए बच्चे सबसे पहले हम Star की बात कर लेते हैं। अगर Star और इस साइड हम लिखते हैं delta. सबसे पहले तो हम देख लेते हैं कि बच्चे अगर हमारे पास कोई भी तीन जो हमारी रेजिस्टेंसेज इस तरीके से जुड़ी हुई हों, ये वाली, ये देखो दो, और ये हमारी हुई तीसरी रेजिस्टेंस। अगर ये कॉम्बिनेशन बना हुआ हो बच्चे तब हम इसको बोलेंगे Star कनेक्शन। यहाँ पे मान लीजिए हमारा तीन ओम है, यहाँ पे भी तीन ओम है और यहाँ पे भी तीन ओम है, तो इसका हम Star कनेक्शन बोलते हैं, ठीक है। अगर यही हमारी जुड़ी होती इस तरीके से एक ट्रायंगल की शेप में, ये वाला यहाँ पे और ये यहाँ पे, अगर ये वाला होता है हमारा कनेक्शन, अगर इस तरीके से होते तो ये वाले हमारे जो कनेक्शन होते हैं ये हमारे delta कनेक्शन होते हैं। मान लीजिए यहाँ पे आया हमारा थ्री ओम, थ्री ओम और थ्री ओम। क्लियर हुई बच्चे ये बात कि इसको हम Star बोलते हैं और इसको हम delta बोलते हैं। क्लियर हुई मेरी बात? अब देखो अगर हमारे पास कहीं पे Star कनेक्शन या Star कॉम्बिनेशन बन रहा हो, ऐसे Star कॉम्बिनेशन जनरली सॉल्व नहीं होते कुछ क्वेश्चंस में। देखो एक चीज़ और देखो, ये तो Star है ही ना, ये तो Star की शेप में है। कई बार Star इस तरीके से ही बनता है। Star में बेसिकली होता क्या है कि तीन रेजिस्टेंस इकट्ठे आके कहीं पे जुड़ते हैं और दूसरी जो इनकी दूसरी वाली जो हमारी जो साइड्स होती हैं वो किसी आगे और रेजिस्टेंसेस के साथ जुड़ी होती हैं, ठीक है। तो मान लीजिए ये इस तरीके से भी हो सकता है, ये देखो एक वाली ये रेजिस्टेंस, दूसरी ये रेजिस्टेंस और तीसरी ये रेजिस्टेंस। ये भी हमारी जो आर वन, आर टू और आर थ्री है, ये जो हमारी रेजिस्टेंस है तीनों, ये भी Star में कनेक्टेड है। क्लियर हुई जी बात ये, ठीक है। और delta में ये भी हमारा delta है। अगर मान लीजिए हमारा इस तरीके से ना हो, ये हमारा हो, वही जो हमारा पीछे क्वेश्चन था, मान लीजिए इस तरीके से है। देखिए ये वाली एक, दो और तीन, यहाँ पे एक जुड़ा, ठीक है। ये दोनों जहाँ पे भी हमारे दो रेजिस्टेंस जुड़े वहां पे हमारा एक करंट आना चाहिए। दोनों यहाँ पे जुड़े, एक यहाँ पे करंट आया, और ये दोनों जुड़े यहाँ पे, यहाँ पे भी दूसरा करंट, यहाँ इस साइड हमारा जंक्शन बन रहा है, और तीसरा ये रेजिस्टेंस जुड़े इस साइड बन रहा है। तो अगर हम एक, दो और तीन, अगर हम इन तीनों रेजिस्टेंस को देखें, इसका नाम लिख लेते हैं ए, बी, सी, डी और ई। अगर हम ए सी डी को देखें तो ए सी डी हमारे delta में जुड़े हुए हैं। अगर हम देखें ए बी सी को तो ये हमारे कैसे जुड़े हुए हैं, ये हमारे Star में जुड़े हुए हैं। तो हमें क्या करना होता है बच्चे, ये वाले जो Star हैं या तो इसको delta में कन्वर्ट कर लो, delta में कन्वर्ट करने के लिए आपके पास रूल क्या होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। देखो क्या होता है कि अगर हमारे पास कोई भी रेजिस्टेंसेज अगर हमारे पास ही हमारे Star में जुड़ी हुई हैं, और पहली बात और दूसरी बात अगर उनकी जो रेजिस्टेंस है वो तीनों की सेम है तो delta में उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे थ्री से। अगर हमारा पास हमने इस तरीके से हमने कोई सर्किट बनाना है delta का, तो हमारे पास क्या आएगा बच्चे, तीन गुना रेजिस्टेंस ज़्यादा होती है बच्चे। तो हमारी ईच जो आर्म है वो हमारी क्या आएगी, नाइन ओम, नाइन ओम और नाइन ओम की आएगी। बेसिकली ये अलग डायग्राम नहीं बनती कोई, इसी के अंदर इसी के अंदर हमारी डायग्राम बनती है बच्चे। मैं दूसरे कलर से इसको आपको मार्क करके दिखा देता हूँ। देखो अगर यहाँ पे कोई ऐसा सर्किट बना हुआ होता, हमें अगर उसका delta कन्वर्जन करनी होती, हम तीन रेजिस्टेंसेस अपनी तरफ से नए यहाँ पे लगा देते, और जो ये वाले नए रेजिस्टेंस हमने लगाने थे ये तीन गुना ज़्यादा, तीन से मल्टीप्लाई करके फिर लगाने थे, तो यहाँ पे कितना आएगा, नाइन ओम, नाइन ओम और नाइन ओम। और अब जब हमने ये delta बना लिया है तब यहाँ पे ये जो Star वाले कॉम्बिनेशन है जो, वो हम यहाँ से हटा देंगे, वो इस सर्किट में अब नहीं रहेगा। ठीक है, इस तरीके से सॉल्व करते हैं। तो जब हमने Star से delta जाना है तो तीन गुना मल्टीप्लाई कर देना है, अगर delta से हमें Star में आना है तो हम हमने क्या करना है, तीन से डिवाइड कर देना है। अगर हमारे पास इस तरीके से कोई डायग्राम होती है और ये हमारी सॉल्व ना हो रही होती तो हम यहाँ पे लगाएंगे ये वाला। देखो ये तो अब आपको क्वेश्चन से ही पता चलेगा। यहाँ पे हम लगाते तीन, तीन और तीन, क्योंकि Star बनाया हमने delta से तो तीन गुना कम होगा। अब हम क्या करेंगे, इन तो इन तीनों को, क्योंकि delta से Star बना चुके हैं ना, तो Star को रख लेंगे, delta को यहाँ से हटा देंगे। अब हमारे पास ये सर्किट हमारा सॉल्व करना ईजी हो जाएगा। तो चलो मैं ये चीज़ मैं एक एग्जांपल से आपको समझाता हूँ, आप देखना। ये लीजिए बच्चे, हमारा यहाँ पे ये सर्किट है हमारा, हम हमें पता है यहाँ पे ये जो सर्किट है हमारा ये बैलेंस्ड wheatstone bridge नहीं है। तो अगर ये balance नहीं है तो ये अगर अनबैलेंस है तो हमें क्या करना पड़ेगा, ये वाली जो छः ओम की रेजिस्टेंस है ये हम यहाँ से नहीं हटा सकते, क्योंकि सिर्फ balance के केस में इसको हटाया जाता है, अदरवाइज इसको हम हटा नहीं सकते। तो इस केस में बच्चे हमें क्या करना है, देखो इसमें आपको Star दिख रहा होगा कहीं, ये देखो तीनों, ये जो ये रेजिस्टेंस छः ओम, छः ओम और छः ओम, ये तो इन तीनों रेजिस्टेंस हैं जो हमारी, ये हमारे Star में है। हमें कन्वर्ट करना है इसको delta में। देखो बच्चे तीन, हमें सबसे पहले ये जो तीन जहाँ पे तीनों रेजिस्टेंस जुड़ रही हैं इस पॉइंट को छोड़ देना है, जो बाकी रही तीन रेजिस्टेंस इसके जो दूसरे सिरे हैं, एक ये वाला सिरा और एक ये वाला और एक ये वाला, इन तीनों को देखते हुए यहाँ पे हमें एक delta बनाना है बच्चे, ऐसे इस तरीके से, और तीसरा delta बनेगा हमारा यहाँ पे। इन दो इन, ये तीनों को जोड़ देना है। अगर आपको पता है कि अगर हम delta में कन्वर्ट करते हैं तो delta में हमारे पास रेजिस्टेंस कितनी आती है बच्चे, तीन गुना हम मल्टीप्लाई करते हैं ना तीन से, अगर हम तीन से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हमारा क्या आएगा, छः तीन अठारह, तो यहाँ पे अठारह आ गया, यहाँ पे अठारह आ गया और यहाँ पे भी अठारह आ गया। जब हमने delta में कन्वर्ट कर लिया बच्चे, अब हम इसको यहाँ से Star को डिलीट कर देंगे।
पहले हमें कोई कॉम्बिनेशन नहीं दिख रहा था। अगर आप अब आप ध्यान से देखोगे बच्चे, ये वाला अठारह देखो बच्चे, ये वाला अठारह और ये वाला अठारह आपस में पैरेलल में है, क्योंकि चाहे इसको यहाँ पे जोड़ लो चाहे इसको यहाँ पे जोड़ लो, एक ही बात है ना, क्योंकि ये इसके दोनों सिरे, ये वाले दोनों सिरे यहाँ पे जुड़े हुए हैं और अठारह अठारह के दूसरे सिरे यहाँ पे जुड़े हुए हैं। तो ये अठारह और ये अठारह दोनों आपस में क्या हुए, पैरेलल में हुए। अगर दोनों अठारह अठारह पैरेलल में हुए तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, अठारह मल्टीप्लाई बाय अठारह, अठारह प्लस अठारह, तो हमारा यहाँ पे नौ आ जाएगा, ये हमारा नाइन ओम आ जाएगा। तो इन दोनों की जगह पे हम इन दोनों को डिलीट करके हम यहाँ पे कितना लिख सकते हैं बच्चे, नाइन ओम लिख सकते हैं। नाइन ओम की रेजिस्टेंस हमारी आ गई है। इसके बाद ये वाला नौ और ये वाला अठारह आपस में ये पैरेलल में है, तो इसको अगर हम सॉल्व करेंगे R one multiply by R two, R one plus R two से अठारह सौ नौ सताईस, नौ तिया सताईस, यहाँ पे तीन आ जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा छः ओम। इट मीन्स ये दोनों की, अगर हम दोनों को हटा के यहाँ पे कितना लिख सकते हैं हम, कितना लिखा जाएगा बच्चे यहाँ पे, ये वाला छः ओम। अब देखो बच्चे, अब यहाँ पे ये वाले दो, ये नौ ओम और छः ओम, ये आपके हो गए आपके सीरीज में। नौ और छः को अगर हम सीरीज में, नौ और छः को अगर हम सीरीज में करें तो टोटल हमारे पास आ गया पंद्रह ओम। ठीक है बच्चे, तो इसकी जगह पे हम लिख देंगे, दोनों की जगह पे हम लिख देंगे बच्चे पंद्रह ओम, इस तरीके से। तो ये वाला हमारा यहाँ पे आ गया पंद्रह ओम और ऊपर हमारा रह गया अठारह ओम। और पंद्रह और अठारह को कैसे सॉल्व करते हैं आपको पता ही है, अठारह मल्टीप्लाई बाय पंद्रह, अठारह प्लस पंद्रह, इस तरीके से जब हम करेंगे अठारह को पंद्रह से अगर हम जोड़ जोड़ देंगे तो ये हमारा आ जाएगा अठारह और पंद्रह, अट्ठाईस और तेईस यहाँ पे आ जाएगा। ये आपको कैलकुलेटर से सॉल्व करना पड़ेगा, ये आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है बच्चे, तो इस तरीके से सॉल्व हो जाते हैं। तो नेक्स्ट हमारी प्रॉब्लम है कि अगर हमारे पास ये तीनों जो हमारे स्टार में जो कनेक्शन है, तीन ओम, तीन और तीन, और जैसे यहाँ पे छः थे, अगर ये सेम ना हुए तो क्या होगा? अगर तो सेम होते हैं तीनों रेजिस्टेंस हमारा किसी भी स्टार में या किसी भी डेल्टा में, तब तो हम सीधा करते हैं कि डेल्टा के लिए तीन से मल्टीप्लाई कर देते हैं और स्टार में लेके जाने के लिए तीन से डिवाइड कर देते हैं। अगर हमारे पास ये तीनों सेम ना हुए तब हमें एक फार्मूला बच्चे याद नहीं करेंगे, हम सिर्फ देखेंगे, बुक्स में काफ़ी बार याद करवाया गया है, वो हमारे याद नहीं रहता। मैं आपको छोटी सी ट्रिक बताऊंगा, उस ट्रिक के जरिए आपको याद करने की भी जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ बनाना है और आपका क्वेश्चन हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए मैं आपको समझाने लगा हूँ, ध्यान से देखिएगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों अभी हम देख लेते हैं कि अगर बाई चांस डेल्टा की तीनों जो रेजिस्टेंसेज आपस में कनेक्ट है उनकी जो वैल्यू है अगर वो इक्वल ना हुई तब क्या होगा। इसके लिए बच्चे जो हम फार्मूला याद करने जा रहे हैं उसके लिए इंपॉर्टेंट है कि हमें फार्मूला बनाना आना चाहिए। तो ये डायग्राम देखिए, ध्यान से देखना कि मैं बना कैसे रहा हूँ। ठीक है, सबसे पहले क्या किया हमने, तीन रेजिस्टेंसेज आपस में हमने कनेक्ट कर ली, ये है हमारा डेल्टा कनेक्शन।
यहाँ पे हमने इसको ए बी सी तीन हमने मार्क कर लिए इसके पॉइंट। अब इसी की हेल्प से जो रेजिस्टेंस हमारी ए और बी से जुड़ी हुई है उसका नाम हम देंगे आर ए बी, जो हमारी बी सी से जुड़ी हुई है उसका नाम देंगे हम आर बी सी, और जो हमारी ए और सी से जुड़ी हुई है उसका नाम देंगे आर ए सी। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद बच्चे देखो, अभी हम सबसे पहले जो करने जा रहे हैं वो करने जा रहे हैं, अगर हमारे पास ये डेल्टा गिवन हो और हमें इसको स्टार में बनाना हो तो डेल्टा टू स्टार कन्वर्ट करने जा रहे हैं, डेल्टा टू स्टार कन्वर्ट करने जा रहे हैं। मींस स्टार कैसे बनेगा, देखो इसके अंदर अब एक और स्टार बनाते हैं हम इस तरीके से। ये लीजिए आपका स्टार बन गया आपका। अब स्टार की नोटेशन हम कैसे देंगे, ये जो ये वाली जो रेजिस्टेंस है इसको हम लिखेंगे बच्चे आर ए, इसको लिखेंगे आर बी और इसको लिखेंगे आर सी। जो रेजिस्टेंस स्टार की ए के साथ कनेक्टेड है वो आर ए है, जो बी के साथ कनेक्टेड है वो आर बी और सी के साथ जो कनेक्टेड है वो आर सी। ठीक है बच्चे, जब हम डेल्टा टू स्टार कन्वर्ट कर देंगे तो डेल्टा यहाँ से हट जाएगा, जहां फिर अगर हमें स्टार दिया हुआ होगा, हमें डेल्टा निकालना होगा तो निकालने के बाद हम इसको हटा देंगे। वो मैं क्वेश्चन करवाऊंगा तब आप समझ जाओगे, पहले आप फार्मूला देख लो। ठीक है बच्चे, देखो सबसे पहले हमें क्या बनाना है, आपके पास डेल्टा टू स्टार, हमारे पास डेल्टा टू स्टार बनाना है हमें, हमारे पास डेल्टा गिवन है, मीन्स हमारे पास R A B, R B C और आर ए सी की वैल्यूज हमारे पास मान लीजिए दी हुई है। तो हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है सबसे पहले आर ए, आर ए। तो आर ए निकालने के लिए देखो हमें करना है सबसे पहले आर ए को दो रेजिस्टेंसेस आपस में, देखो ऊपर वाली ये जो दो रेजिस्टेंसेस जो आर ए से जुड़ी हुई हैं, कौन कौन सी, आर ए बी और आर ए सी, इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर देना है बच्चे। क्या आर आर ए से जुड़ी हुई है, R A B multiply by R A C, divide हमें करना है बच्चे ये वाली जो तीन तीनों रेजिस्टेंसेस हैं इनको आपस में जोड़ कर देना है, किसको, R A B plus R B C plus R A C. Clear हुई मेरी बात बच्चे? इसी तरीके अगर आपको आर बी निकालना है, अगर आपको निकालना है आर बी, तो आर बी निकालने के लिए देखो क्या करेंगे हम, आर बी निकालने के लिए आर बी को कौन सी दो रेजिस्टेंस से जुड़ी हुई है डेल्टा की, ये वाली जिसकी वैल्यूज हमें गिवन है, तो इन दोनों की वैल्यूज हमारे पास, इन दोनों को हम करेंगे मल्टीप्लाई, किसको, R A B multiply by R B C. Okay, नीचे हमने यही करना है बच्चे, तीनों को जोड़ देना है, R A B plus R B C plus R A C. Clear बच्चे? तीसरा ऐसे ही आप आर सी के लिए बोलो बच्चे क्या आएगा अभी, आर ए सी के लिए R A C multiply by R, इसको किसने सराउंड किया है, आर बी सी ने, नीचे आएगा आपका R A B plus R B C plus R A C. Clear हुई बच्चे बात? अब हम इसकी वैल्यूज मान के फार्मूले में पुट करके देख लेते हैं। मान लीजिए हमारे पास जो वैल्यू है जो आर ए, इसकी वैल्यू हमारे पास जो गिवन है मान लीजिए वो है छह ओम, छह ओम, ये वाली वैल्यू जो है ये भी छह ओम है, ठीक है बच्चे। और ये तीसरी जो वैल्यू है हमारी आर बी सी जो दी हुई है, ये मान लीजिए इन्होंने दी है ट्वेल्व ओम।
तो हमें आर ए आर बी और आर सी निकालना है बच्चे। तो आर ए निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? आर ए बी और आर ए सी को मल्टीप्लाई। आर ए बी हम निकाल रहे हैं बच्चे आर ए, किसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा? आर ए बी और R A C. R A B कितनी है? सिक्स। और R B C, R A C कितनी है हमारी? ये आ, आ, या इसके निकालने के लिए आर ए को, हाँ ये वाली R A C, R A C कितनी है हमारी? सिक्स। और हम जोड़ करेंगे नीचे बच्चे तीनों का, six plus six plus twelve, ये आ गया हमारा छत्तीस और ये हमारा आ गया चौबीस। इसको अगर हम इसको डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा बच्चे? थ्री बटे टू। तो अब यहाँ हमारी जो वैल्यू आई बच्चे इसकी, ये जो वैल्यू आई हमारी, ये आई थ्री बटे टू ओम। ये वाली आर ए की वैल्यू हमारी तीन बटे दो ओम आ गई बच्चे। इसी तरीके से अगर आप निकालोगे तो आर बी की बच्चे वैल्यू बताओ आप क्या आएगी, निकाल के देखो आर बी की वैल्यू को इन दोनों से मल्टीप्लाई। धीरे धीरे जब आप प्रैक्टिस करोगे ना तो फार्मूला आपको याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, है ना, ये सारा कुछ लिखने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको सीधा पता है। नीचे तो आपको क्या करना है, तीनों का जोड़ जो कि आ रहा है हमारा ट्वेंटी फोर, इसके सराउंडिंग में कौन सा है? बारह और छः, तो इसको कर लो बच्चे seventy two divide by twenty four, तो यहाँ से आ जाएगा ये थ्री ओम। तो ये आर बी की हमारी वैल्यू आ गई थ्री ओम। इसको निकालना है, इसके सराउंडिंग में क्या है? सिक्स और छः, तो बारह छः के बहत्तर, ये भी हमारा आ जाएगा तीन ओम। तो ये भी हमारा आर सी की जो वैल्यू है ये भी हमारी आ जाएगी तीन ओम। तो अब हम एक काम करते हैं, अब हम बच्चे स्टार मान लीजिए हमें गिवन है, इसी वैल्यूज को मान के हम डेल्टा में दोबारा कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। तो इसको आप उतार लो, इसके बाद देखो कैसे बनती है बच्चे वैल्यू जी। तो चलिए जो हमने वैल्यूज निकाली थी, ये वाली जो वैल्यूज हमें पहले गिवन थी ये यहाँ पे हमने लिख ली है, हम बाद में देखेंगे आंसर को क्रॉस चेक करेंगे कि क्या हमारा आंसर सही आ रहा है। तो अभी हमें करना है फार्मूला बच्चे, हमारे पास गिवन है स्टार, अब हमने जाना है Star to delta, हमने डेल्टा में जाना है, मतलब हमें स्टार की वैल्यूज गिवन है, हमें डेल्टा में कन्वर्ट करना है बच्चे इसको। तो डेल्टा की हमारे पास कौन कौन सी वैल्यू आनी चाहिए हमारे पास, सबसे पहले तो बच्चे डेल्टा की वैल्यू आनी चाहिए ये वाली है ना, डेल्टा की ये तीनों बजाय है ना, ये तीनों रेजिस्टेंस। जब हम आर ए बी निकालेंगे, आर ए बी, तो देखो इसका फार्मूला कैसे बनाना है बच्चे। आर के पैर में क्या लिखा हुआ है बच्चे, ए लिखा हुआ है ना, तो सबसे पहले तो हम आर ए लिखेंगे, आर ए प्लस, अब इसके पैर में क्या लिखा हुआ है बी, अब लिखेंगे आर बी प्लस। अब इन दोनों को जो प्लस किया है इसको करेंगे हम multiply, R A B, R A और आर बी। अब क्या करेंगे बच्चे, अब इसके बिना जो तीसरी हमारी रहेगी कितनी है, आर ए आर बी, तीसरी कौन सी है आर सी, आर सी को हम कर देंगे डिवाइड। क्या अब देखो दूसरा बनाते हैं, आर बी सी बनाते हैं, आर बी सी, ये वाली हम जब रेजिस्टेंस निकालेंगे क्या करेंगे, R B plus R C plus R B और आर सी मल्टीप्लाई। अब कौन सा रह गया एक बच्चे, आर ए, क्लियर जी। तीसरा आर ए सी, किस कैसे करेंगे, R A plus R C plus R A R C divide by क्या आएगा बच्चे, आर, हाँ जी एक ही रहेगी हमारी बी।
ठीक है, तो करके देखें, अभी हम वैल्यूज पुट करके देखें। तो सबसे पहले हम आर ए बी निकालते हैं। R A B, R A B निकालने के हमें आर ए को, आर ए बी निकालने के लिए हम यहाँ पे करते हैं, आर ए बी निकालने के लिए हम लिखेंगे आर ए मतलब थ्री पॉइंट टू, सॉरी तीन बटे दो plus R B, R B कितनी है हमारी तीन, प्लस ये हमारी आर ए आर बी। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है बच्चे। देखो ये हम तीन बटे दो को हम कितना लिख सकते हैं बच्चे, वन पॉइंट फाइव लिख सकते हैं ना। अब यहाँ पे करना है हमें मल्टीप्लाई तीन को वन पॉइंट फाइव से, तो नीचे आएगा हमारा आर सी। आर सी की वैल्यू कितनी थी हमारी तीन, तो तीन से तीन तो ये कट गया। अब हमारा कितना आ गया, डेढ़ और डेढ़ को जोड़ेंगे कितना बन जाएगा तीन, डेढ़ डेढ़ तीन, तीन और तीन छः ओम। तो आर ए बी हमारी आई छः ओम। तो देखो बच्चे आर ए बी हमारी छः थी, क्लियर होगी ये वाली बात। तो इट मीन्स हमारा फार्मूला सही हो गया। निकालो आर बी सी बच्चे, आप अपने आप भी कर सकते हो वीडियो पॉज करके। R B C, R B C, R B C के लिए आर बी तीन, आर सी तीन, दोनों को प्लस किया, प्लस तीन मल्टीप्लाई बाई तीन, दोनों को मल्टीप्लाई किया, कितना रह गया हमारा नीचे आर ए, आर ए कितना है हमारा डेढ़। तो डेढ़ को अगर हम डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा दो, तो कितना आ गया बच्चे हमारा तीन प्लस तीन छः प्लस तीन को दो से मल्टीप्लाई किया छः, तो छः छः बारह ओम आ गया। अब आर बी सी हमारी कितनी है बारह, आर बी सी देखो बच्चे बारह थी, आप इसको भी देख लेना निकाल के, ठीक है, अभी छः आती है आपकी। तो इस तरीके से क्वेश्चन किए जाते हैं। अब मैं आपको, अब जब आपको पता चल गया कि कैसे कन्वर्ट किया जाता है, मैं अब आप क्वेश्चन में दिखाता हूँ कि क्वेश्चन में कहाँ पे इसकी जरूरत पड़ती है। मैं क्वेश्चन दिखाता हूँ आपको करके, वहां पे आपको अच्छी तरीके से क्लियर हो जाएगा, ठीक है बच्चे। तो लीजिए दोस्तों, ये आपके सामने एक क्वेश्चन है। आपको इस क्वेश्चन में निकालना है कि आपके पास यहाँ पे टोटल आपका करंट कितना होगा। टोटल करंट निकालने के लिए हमारे पास टोटल रेजिस्टेंस पता होनी चाहिए, है ना। टोटल रेजिस्टेंस अभी हमें यहाँ से पता नहीं चल सकती, क्योंकि अगर हम balance wheatstone की बात करें, थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करें तो ये हमारा आया नाइन, और यहाँ पे करें ये हमारा आया अठारह। तो इट मीन ये balance नहीं है, ये है हमारा अनबैलेंस। तो इसको बच्चे हमने सॉल्व करना है Star delta conversion से। अब देखिए आपको कौन कौन से जो रेजिस्टेंसेज है वो आपको Star में दिख रहे हैं। देखो बच्चे, या तो आप सिक्स, थ्री और ये वाला वन पॉइंट फाइव ओम, इन तीनों को आप Star मान लो, है ना। चाहे आप इसको मान लो Star, ये वाला वन पॉइंट फाइव, थ्री और थ्री, इसको मान लो Star. आप किसी को भी मान सकते हैं, उसी अकॉर्डिंग आपके फार्मूले में चेंज आ जाएगा। फार्मूला तो सेम ही लगेगा, आपकी वैल्यूज में चेंज आ जाएगा, ठीक है। अब हम मान रहे हैं इन तीनों को करके देखते हैं कि मान लीजिए ये वाला, देखो बच्चे मैंने आपको बोला था कि ये जो तीन, देखो बच्चे Star की तीन जो हमारी एक साइड, हमारी तीनों रेजिस्टेंसेस की जो एक एक साइड है वो यहाँ पे जुड़ी हुई है ना। जो बाकी रहती साइड्स हैं, इस डेढ़ ओम की ये वाली साइड, तीन की ये वाली और इसकी ये वाली, इन तीनों को हमें मिला के delta बनाना है, ठीक है। ये भी बड़ा जरूरी है कि हम delta बनाने के बाद इसको जोड़ते कहाँ पे हैं, ये ऐसे इस तरीके से, इस तरीके से। ठीक हो गया जी। अब हमें निकालना है, सबसे पहले इस वैल्यू को निकालना है। मान लीजिए अगर हम इस पॉइंट्स को मान लें ए बी और इसको माना हमने सी, मान लीजिए अगर ये माने हैं तो हमने क्या निकालना है सबसे पहले बच्चे इस इस रेजिस्टेंस को। इस रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या है, आर ए बी। तो आर ए बी को निकालने का हमने क्या बनाया था formula, R A plus R B. R A मतलब one point five plus R B कितनी है हमारी तीन, और ऊपर दोनों को multiply, three multiply by one point five divide by R. जब हमने आर ए बी निकालनी है तो divide by R C. R C कितनी है हमारी तीन, तो तीन से तीन कट गया हमारा, कितना आ गया डेढ़ डेढ़ तीन, तीन और तीन छः ओम आ गया। तो हमारी ये वाली वैल्यू है जो हमारी ये आ गई हमारी सिक्स ओम। इसी तरीके से हम बच्चे दूसरी निकाल लेंगे। आपको फार्मूला पता है, आप, आप अपने आप निकाल के देखो, मैं आपको वैल्यूज लिख रहा हूँ यहाँ पे डायरेक्ट। अब देखिए हमने वैल्यूज यहाँ पे लिख ली हैं, ये हमारी सिक्स आई है, ये भी सिक्स और ये हमारी ट्वेल्व आई है, ठीक है। तो इसके बाद हमने क्या करना है बच्चे, जब हमने डेल्टा में इसको कन्वर्ट कर लिया तो जब देखो इसको हम इरेज करके देखेंगे इनको, ये स्टार वाली अभी जो स्टार का था वहां पे इसका कोई मतलब नहीं रहेगा, ठीक है। इसका जो इफेक्ट था वो हमने डेल्टा में ले लिया है। तो इस इफेक्ट को जब हम देखेंगे, अब देखो बच्चे आपको कुछ रेजिस्टेंसेज आपस में सीरीज पैरेलल में दिखनी शुरू हो जाएंगी। सबसे पहले ध्यान से देखो बच्चे, जे वाला सिक्स ओम और ये वाला थ्री ओम आपस में आपको क्या दिख रहा है, ये हमारा पैरेलल में है ना, तो पैरेलल में अब इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, हमारा ये दो आ जाएगा। तो इन दोनों की जगह पे अब हम लिख सकते हैं कि हमारी जो रेजिस्टेंस है वो कितनी आई, हमारी दो आई ना बच्चे, यहाँ पे दो आई ना। देखो ये सर्किट सॉल्व होना शुरू हो गया जब हमने इसको डेल्टा में कन्वर्ट कर लिया। और इस साइड हमारी ये वाली छः है, देखो क्योंकि दोनों रेजिस्टेंस यहाँ पे भी जुड़ी हुई है और ये दोनों बस दूसरी साइड यहाँ पे भी जुड़ी हुई है, तो और छः और छः को तो यहाँ पे हमारा कितना है, छः छः को अगर हम पैरेलल में करेंगे कितना आ गया बच्चे, थ्री ओम। तो यहाँ पे अब एक लगा लेंगे थ्री ओम की। क्लियर हुई जी बात ये। अब इसके बाद देखो बच्चे ये वाला टू ओम और ये वाला थ्री ओम आपस में कैसे हो गया हमारे आपस में सीरीज में, और सीरीज में अगर ये दोनों सीरीज में है तो ये वाली पूरी ब्रांच और ये वाली पूरी ब्रांच आपस में कैसे है, ये पैरेलल में। तो इसको अभी हमें सॉल्व करना है। ऊपर हमारा आ गया बारह, अब हमारे पास सर्किट क्या बना, ऊपर आ गया हमारे पास थ्री और दो, ये हमारा आ गया पाँच। इसको हमने पैरेलल में सॉल्व करना है। तो पैरेलल में अब अगर हम सॉल्व करेंगे, टोटल रेजिस्टेंस पैरेलल में सॉल्व करेंगे तो पाँच आ गया हमारा बच्चे यहाँ पे, तो पाँच को हम मल्टीप्लाई करेंगे बारह से और नीचे करेंगे पाँच को बारह से जोड़, तो हमारा आ गया सिक्सटी बटे सेवनटीन। ये हमारा यहाँ पे जो हमारी टोटल रेजिस्टेंस आ गई हमारी वो सिक्सटी बटे सेवनटीन आ गई, ठीक है। तो इसके बाद देखो यहाँ पे कभी भी ना हमें इसको पॉइंट्स में सॉल्व नहीं करना होता, हम इसको इस तरीके से ही छोड़ देते हैं, ठीक है। अगर हम इसको पॉइंट में सॉल्व करेंगे बाद में हमें फिर फिर डिवाइड करना पड़ेगा। अब देखो हमें निकालना है बच्चे करंट, तो करंट होता है हमारा वी अपॉन आर. हमारी वी कितनी है बच्चे सिक्सटी बटे सेवनटीन, और हमारी आर कितनी है ये भी हमारी सिक्सटी बटे सेवनटीन। इसको हम ऊपर ले जाएंगे तो कितना आ जाएगा, ये उल्टा हो जाएगा ना, सेवनटीन बटे सिक्सटी आ जाएगा ना। तो इसके बाद हमारा क्या आ जाएगा, ये कट जाएगा, हमारा करंट यहाँ पे आ गया एक एम्पेयर। तो यहाँ पे हमारा जो करंट था वो एक एम्पेयर था बच्चे। तो ये हमारा आंसर है, ठीक है। इस तरीके से सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। यहाँ पे मैंने ये चीज़ चेंज कर दी थी ताकि आपको आसान हो जाए, क्योंकि हमें कैलकुलेशंस पे नहीं ध्यान देना, अभी हमें कंसेप्ट पे ध्यान देना है, ठीक है बच्चे। चलो थैंक यू वेरी मच बच्चे। अगर इसमें कोई भी दिक्कत होगी तो आप प्लीज़ मुझे ज़रूर बताना, ठीक है। थैंक यू जी।